dictation पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगा। Yes, ready, start. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर को लेकर किए गए ऐतिहासिक, साहसिक एवं निर्णायक बदलावों पर राष्ट्र के नाम संबोधित करके आम जनता की अनेक शंकाओं एवं दुश्चिंताओं का निवारण करते हुए जम्मू कश्मीर और साथ ही लद्दाख में एक नई शुरुआत होने की बात कही। विराम। निश्चित ही अनुच्छेद 370 और 35 ए हटाने का केंद्र सरकार का निर्णय एक नए एवं परिपूर्ण भारत के निर्माण की दिशा में एक सार्थक पहल है। विराम। असल में देश को एक नई आज़ादी का स्वाद मिला है। विराम। भारत के मस्तक एवं धरती के स्वर्ग को अशांत, आतंकग्रस्त एवं अविकसित रखने की कोशिश न केवल पाकिस्तान के द्वारा बल्कि हमारे अपने स्वार्थी राजनीतिज्ञों के द्वारा होती है। विराम। इस अशांति एवं धुंधलके को दूर करना समय की मांग थी। विराम। चूँकि यह भारत के भाग्य का एक अनूठा एवं विलक्षण बदलाव है, इसलिए खुद प्रधानमंत्री जम्मू कश्मीर और लद्दाख के साथ साथ देश के लोगों से सीधे अपनी बात कहे, यह अपेक्षा महसूस की जा रही थी। विराम। यह अच्छा हुआ कि उन्होंने वक्त की यह मांग पूरी की। विराम। पैरा। जम्मू कश्मीर में जो हम चाहते थे और जो था, उनके बीच एक बहुत बड़ी खाई थी और यह खाई पाटना कोई नहीं चाहता था, क्योंकि इसी खाई को कायम रखकर अनेक राजनेताओं एवं राजनीतिक दलों के स्वार्थों की रोटियां सिकती रही है। विराम। वहाँ संपूर्ण व्यवस्था बदलाव चाहती थी और बदलाव का प्रयास कोई नहीं कर रहा था। विराम।
वहाँ जो व्यवस्था, सोच एवं राजनीतिक स्थितियाँ थी और जो पनप रही थी वह न्याय, लोकतंत्र एवं राष्ट्रीयता के घेरे से बाहर थी। विराम। सब चाहते थे, उपदेश देते थे कि अन्याय न हो, शोषण न हो, हिंसा न हो, अशांति न हो। विराम। अगर अन्याय, हिंसा, अशांति एवं अराष्ट्रीयता को दूर करने का कोई भी प्रयास होता तो विरोध के स्वर खड़े हो जाते। विराम। लेकिन नरेंद्र मोदी सरकार ने जो चौंकाने वाले परिदृश्य उपस्थित किए, उससे एक सुधार की प्रक्रिया प्रारंभ होगी। विराम। राष्ट्र के नाम अपने संबोधन में उन्होंने यह सही कहा कि एक सपने को पूरा करके एक नई शुरुआत होने जा रही है। विराम। इस क्रम में उन्होंने यह रेखांकित करके बिल्कुल सही किया कि यह प्रश्न दशकों से अनुत्तरित ही था कि आखिर अनुच्छेद 370 से जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों को क्या लाभ मिल रहा था? क्वेश्चन मार्क। इस सवाल का जवाब कम से कम उन्हें अवश्य देना चाहिए जो अनुच्छेद 370 हटाने और राज्य के पुनर्गठन का विरोध कर रहे हैं। क्वेश्चन मार्क। उन्हें बताना चाहिए कि वे भेदभाव भरे और अलगाव को बल देने वाले उस प्रावधान की वकालत क्यों कर रहे हैं जो इस राज्य के दलितों और आदिवासियों के अधिकारों पर कुठाराघात करने के साथ ही राज्य के बाहर के लोगों से विवाह करने वाली युवतियों के अधिकारों का हनन करता था। क्वेश्चन मार्क। प्रधानमंत्री की और लोकतांत्रिक व्यवस्था को लागू करने में बाधा खड़ी करने वाले लोगों से यह भी कहना चाहिए था कि उनके चलते राज्य के तमाम लोगों को विभिन्न चुनावों में वोट देने का अधिकार नहीं था। विराम। आखिर कश्मीर की राजनीति से आज़ादी के बाद से जुड़े लोगों से पूछना चाहिए कि उन्होंने हिंसा, आतंक, तनाव के अलावा कश्मीर के लोगों को क्या दिया? क्वेश्चन मार्क। क्यों नहीं वहाँ विकास के रास्ते खुलने दिए? क्योंकि नहीं पर्यटन को प्रोत्साहन दिया गया? क्यों नहीं शिक्षा एवं चिकित्सा की समुचित व्यवस्था होने दी? क्यों नहीं व्यापार एवं उद्योग पनपने दिया? क्वेश्चन मार्क। ये और ऐसे अनेक ज्वलंत प्रश्न हैं जो सरकार के नए निर्णयों की अपेक्षाओं पर मोहर लगाते हैं और इन निर्णयों पर थोथा, भ्रामक, बेबुनियाद विरोध करने वालों को मोदी ने करारा जवाब दिया। विराम। उन्होंने देशवासियों को बल और सबल देने वाले अपने संबोधन में यह स्पष्ट करके तमाम अंदेशों को खत्म करने का ही काम किया कि जम्मू कश्मीर को केवल कुछ कालखंड के लिए केंद्र के अधीन रखने का फैसला वहां के हालात सुधारने, भ्रष्टाचार एवं आतंकवाद पर लगाम लगाने, विकास और रोजगार निर्माण को गति देने के इरादे से किया गया है। विराम। उन्होंने यह जो भरोसा जताया कि जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बनाए रखने की जरूरत लंबे समय तक नहीं पड़ेगी। विराम। उन्होंने यह विश्वास भी व्यक्त किया कि नए जम्मू कश्मीर और लद्दाख की अगवानी में करणीय महत्वपूर्ण कार्यों की शुरुआत अभी से होगी। विराम। हिंसा एवं आतंक में डूबी कश्मीरी सीमाएं, राजनीतिक स्वार्थों की ऊंची दीवारें, अनेक ऐसे मुद्दे हैं जिन पर प्रश्न चिन्ह लगते रहे हैं। हमें बड़ी तत्परता से इन प्रश्नों के उत्तर तलाशने होंगे। विराम। स्वयं समाधान बनकर भगीरथ प्रयत्न करने होंगे।
नई ज़मीन खोदकर नए बीजों को बोकर पुनः कश्मीर के अनुकूल फसल उगाने एवं उसे भारत का मस्तक बनाने का। विराम। अनुच्छेद 370 का देश के खिलाफ कुछ लोगों की भावनाएं भड़काने के लिए पाकिस्तान द्वारा एक शस्त्र के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था। स्टॉप।